हेलो फ्रेंड्स, मैं प्रदीप स्वागत करता हूं आप सभी का अपने एक नए वीडियो में। फ्रेंड्स, jssc यानी कि jharkhand staff selection commission के तरफ से झारखंड महिला पर्यवेक्षिका प्रतियोगिता परीक्षा 2023 यानी jharkhand lady supervisor competitive examination JLSCE 2023 भर्ती का एडमिट कार्ड जारी कर दिया गया है। अब आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपने, आपके किसी फ्रेंड ने या फिर आपके किसी रिलेटिव ने इस भर्ती के लिए अप्लाई किया है और इस एग्जाम में अपीयर होने वाले हो तो आप इस वीडियो को पूरा देखें। इसके साथ ही इस वीडियो को उन तक शेयर भी जरूर करें, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूं कि आप अपना एडमिट कार्ड किस तरह से डाउनलोड करोगे। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगे तो सब्सक्राइब करके जुड़े रहें हमारे साथ। चलिए स्टार्ट करते हैं। तो Jharkhand Lady Supervisor भर्ती का एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको jharkhand staff selection commission के ऑफिशियल वेबसाइट पर आना होगा। यहाँ पर आने के बाद आपको स्क्रॉल करके थोड़ा सा नीचे जाना होगा। जैसे ही आप थोड़ा सा नीचे आओगे, यहाँ पर इम्पोर्टेंट लिंक्स वाले सेक्शन पर आपको एडमिट कार्ड का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस पर क्लिक करोगे, आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और यहाँ पर आने के बाद जैसे ही आप फिर से थोड़ा सा नीचे आओगे, आपको एडमिट कार्ड वाले सेक्शन पर लिखा हुआ देखने को मिलेगा link to download admit card for JLSCE 2023 और इसके सामने ही आपको ब्लू कलर में डिटेल्स लिखा हुआ देखने को मिलेगा। आपको इस डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप इस डिटेल्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, आपको इस तरह का एक पॉपअप मैसेज देखने को मिलेगा, जिसमें आपको ये इन्फॉर्म किया जाएगा कि आपको एक एक्सटर्नल वेबसाइट पर रिडायरेक्ट किया जा रहा है। यहाँ पर आपको ओके वाला ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप ओके वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे, फिर से आप एक नए पेज पर पहुंच जाओगे और इस नए पेज पर आने के बाद आपसे जो भी इंफॉर्मेशन मांगा जाए वो इंफॉर्मेशन एंटर करके आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। एडमिट कार्ड डाउनलोड करने से पहले यहाँ पर कैंडिडेट्स के लिए कुछ नोट्स दिया हुआ है। चलिए सबसे पहले इस नोट्स के बारे में आपको बता देता हूँ। तो पहला नोट ये है कि only those candidates who are found prima facie eligible to appear for computer based test CBT will be able to download the admit card. इसका मतलब यह है कि सिर्फ ऐसे ही कैंडिडेट कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट में अपीयर होने के लिए अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाओगे जो इस टेस्ट के लिए एलिजिबल पाए जाओगे। दूसरा नोट यह है कि candidature is provisionally shortlisted for computer based test on the basis of information provided by candidate in the application form filled by the applicant at our website www.jssc.nic.in। इसका मतलब यह है कि आप लोगों के द्वारा jssc के वेबसाइट पर फॉर्म फिल करते टाइम जो भी इंफॉर्मेशन दिया गया है उसी डिटेल्स के आधार पर कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के लिए आप लोगों को शॉर्टलिस्ट किया गया है। तीसरा नोट यह है कि in case of any discrepancy in the admit card email us on help desk dot J S S C two zero two three at the rate Gmail dot com before five P M fifth September twenty twenty four. इसका मतलब यह है कि अगर आपको अपने एडमिट कार्ड में कोई गलती या मिसप्रिंट मिलता है जैसे कि अप्लाई करते टाइम आपने जो नाम एंटर किया था वो नाम गलत मिलता है या डेट ऑफ बर्थ गलत मिलता है या फिर आपको अपने एडमिट कार्ड में कोई भी डिटेल्स गलत मिलता है, तो यहाँ पर जो ईमेल आईडी दिया हुआ है इसमें आप 5 सितंबर 2024 के शाम के 5 बजे से पहले ईमेल कर सकते हो। अब चलिए आपको बताते हैं कि आप अपना एडमिट कार्ड किस तरह से डाउनलोड करोगे। तो एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आपको अपना एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर एंटर करना होगा। एप्लीकेशन नंबर एंटर करने के बाद आपको अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पर एंटर करना होगा। अपना एप्लीकेशन नंबर और डेट ऑफ बर्थ एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको लॉगिन का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लॉगिन वाले ऑप्शन पर क्लिक करोगे आपको अपना एडमिट कार्ड देखने को मिल जाएगा। आप अपना एडमिट कार्ड चेक करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हो। आज के इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आगे भी आपको इसी तरह के और भी वीडियो चाहिए या फिर इस भर्ती से संबंधित और भी कोई अपडेट चाहिए तो इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन के लिए नोटिफिकेशन बेल को ऑन करके जरूर रख लें। धन्यवाद।